गणेश चतुर्थी 2024 में कब है, जानिए गणपति पूजा का शुभ मुहूर्त और कितना होगा पूजन का समय। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर sripati tripati. भगवान गणेश के जन्मोत्सव को गणेश चतुर्थी के रूप में मनाया जाता है। मान्यता है कि भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि पर भगवान गणेश का जन्म हुआ था। इसी उपलक्ष्य में गणेश चतुर्थी के पर्व को पूरी श्रद्धा और आस्था के साथ मनाते हैं। इसी दिन से 11 दिवसीय गणेशोत्सव की शुरुआत भी होती है, जिसके पहले दिन यानी गणेश चतुर्थी पर बाप्पा को घर में बैठाया जाता है, अर्थात उनकी मूर्ति की स्थापना की जाती है। यह दिन काफी विशेष होता है। गणपति चतुर्थी की तारीख और दिन बता दें कि 7 सितंबर शनिवार गणेश चतुर्थी व्रत है। पूजा मुहूर्त जो है ग्यारह बज के तीन मिनट से लेकर दोपहर तेरह बजकर चौंतीस मिनट तक है। गणेश चतुर्थी पूजा अवधि 2 घंटे और 31 मिनट है। गणेश चतुर्थी के बारे में बता दें कि पंचांग के अनुसार 7 सितंबर 2024 को भाद्रपद शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि पड़ रही है और इस दिन शनिवार पड़ रहा है। चतुर्थी तिथि का आरंभ 6 सितंबर 2024 को दिन में बारह बजकर नौ मिनट के बाद चतुर्थी तिथि का आरंभ हो रहा है, जो 7 सितंबर को दिन में दो बजकर छह मिनट तक व्याप्त रहेगा। उदया तिथि के अनुसार गणेश चतुर्थी व्रत 7 सितंबर को मनाना उत्तम रहेगा। बप्पा के भक्त इस दिन बड़े धूमधाम से उनको घर में लाकर उनकी आराधना करते हैं, उनकी पूजा करते हैं। पूरा माहौल ढोल नगाड़ों की आवाज़ों और गणपति बप्पा मोरिया के जयकारों से गूंजता रहता है। बप्पा को घर में 1 से 10 दिन तक बैठाया जाता है। इस दौरान उनकी मूर्ति का स्थान बार-बार नहीं बदलना चाहिए। गणेश के पसंदीदा पकवानों से उनको भोग लगाकर उनसे सुख समृद्धि की कामना करनी चाहिए। गणेश के मंत्रों का जप करना चाहिए, गणेश संकट स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। इससे सारे कष्ट दूर होते हैं और गणेश जी की भी कृपा प्राप्त होती है। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें।